अधिक हम कुछ वीडियो से अप्लोड करने वाले हैं जिसमें हम कोसस करेंगे कि जितनी भी common medicines हैं जो कि आपको चाहतर दिखने को मिलती हैं उन सभी को cover कर सकें तो चाहे आप medical student हैं चाहे आप medical student नहीं हैं ये वीडियो से आपके लिए बहुत important होने वाली है क्योंकि ये दवा पर सुगर में की है मैटफोर्मिन, मैटिसीन का इस्तमाल Diabetes या फिर सुगर के पेशिट में किया जाता है तो इस तरह से हर मैडिसीन पर आपको दो नाम दिखने को मिलेंगे तो इस दो नाम किए वोते हैं और आप इसे कैसे पैचान सकते हैं इसके बारे में हम जान लेते है इन नाम में से एक नाम होता है उसका generic name या फिर salt name जैसे कि इस medicine पर दिया है matformin तो यह इस medicine का generic या फिर salt name है जो के आपको हर medicine पर इसी तरह से देखने को मिलेगा जबकि जो इसका brand name होता है brand name यहाँ पर दिया हुआ है glycomet जो कि आपको change देखने को मिल सकता है यहाँ पर company का नाम है USB, जिसने इसका नाम रखा है Glycomate, यदि इसकी जगा कोई और company होती तो उसका नाम कुछ और रख सकती थी, इसलिए आपको हमेशा इसके salt या फिर generic name पर focus करना है, जोकि हमेशा same रहता है, जिससे आप उसके function को जान पाएंगे, यानि किसका क्या काम होत stress inhibitor, तो इसका काम क्या होता है, यह erectile dysfunction या फिर male sexual problems के लिए दी जाती है, और यह कई सारे brand name से मिल जाती है, जैसे की वियाग्रा या फिर विगोर, अगली medicine है, बेटा मैथा सौन, यह cortico-estroid या फिर estroid medicine है, इसका इसका इस्तमाल inflammation में किया जाता है, निकि जब भी हमारी body मे inflammation हो जाता है, या फिर bacteria के द्वारा skin infection हो जाता है, तब इसका इसका इस्तमाल करते है, और जाहतार इसका इसका इस्तमाल, ओंटमेड या फिर cream के रूप में किया जाता है, और इसका काफी popular brand name है, बेटनो वेट, बेटनो वेट नाम से आपको असानी से मिल जाती है, अगली medicine inflammation है, fluconazole, fluconazole एक anti-fungal, या जब भी किसी को fungus के द्वारा infection हो जाता है, उस समय इसका इसका इस्तमाल करते है, जैसे की yeast infection, dandruff, uti by candida, candida एक fungus होता है, जिसके कारण कभी-कभी uti या फिर unit tract में infection हो जाता है, और इस medicine के कई सारे brand name है, जिसे की fluca, zocon, जब भी आप इनक कोई medicine अपने हाथ में लेंगे, सबसे पहले आपको उसका salt या फिर उसका genetic name देखना है, अगली medicine है lidocaine, lidocaine एक local anesthetic, यानि कि सुन करने वाली दवा है, और ये pain से relief दिलाती है, यानि कि जब भी कहीं पर दर्द होता है, और उस जगा इसे apply कर लिया जाता है, तो pain का पता नह moxicillin, ये एक penicillin antibiotic है, इसका इस्तमाल bacteria के द्वारा होने वाले infection में करते है, जैसे कि ear infection, यान की कान का infection, throat infection, skin infection और urinary infection, इन सबी में इसका इसका इस्तमाल किया जाता है, उसका काफी popular brand name है, sip mox, तो यहाँ पर आपको sip mox पर धिहान नहीं देना है, आपको इसके general किया, फ तो ये सबी ऐसी दवाए हैं, जो कि बहुत ज़दा इस्तमाल की जाती है, या फिर डॉक्टर्स द्वारा बहुत ज़दा prescribe की जाती है, इसलिए इन सबी के बारे में आपको knowledge होने चाहिए, इस medicine का इस्तमाल pneumonia, cholera, या फिर टाइफस आदी infection में किया जाता है, और इसका काफ अगली medicine है, furosemide, तो furosemide एक loop diuretic है, इसका इस्तमाल भी हम hypertension में करता है, या जब भी किसी का blood pressure बढ़ जाता है, उस समय करता है, या फिर किसी के body में swelling आ जाती है, या फिर edema हो जाता है, तो उस समय भी इसका इसका इस्तमाल किया जाता है, उसका काफी popular नेम है, lexus, अगल इसका इस्तमाल pain, यानि कि दर्द और inflammation, यानि कि जब भी कहीं पर सूजन और दर्द होता है, तो उस समय इसका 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 क्छिए., जैसे कि body pain, joint pain, muscle pain, और इसका काफी popular नेम है, Reactin, इसके बाद यहाँ पर अगली medicine है, ये क्ि्न लोनłe, antibiotic है, इसका इसका काफी popular brand name है लिवोफ्लोक्स अगली medicine है metaprolol metaprolol का इस्तमाल hypertension में किया जाता है और ये एक beta blocker medicine है तो जब भी किसी का blood pressure बढ़ जाता है या फिर उसके chest में या फिर उसके heart में दर्द होता है तो उस समय इसका इस्तमाल किया जाता है और इसका popular brand name है metolor को लिखके देता है तब भी आप इसे ले सकता है ये एक benzodiazepine class की medicine है इसका इस्तमाल anxiety यानि कि जब भी किसी को घबराट होती है alcohol withdrawal यानि कि जब भी कोई सराब छोड़ देता है तो उसके बाद जो उसके symptoms आते हैं उसमें इसके लावा scissors यानि कि जब भी किसी को दोरे पढ़ता है तो इस सभी में इसका इसका इस्तमाल किया जाता है और इसका popular brand name है valium इसे नहीं हीपेरिन तो हीपेरिन जो है आपको injection form में मिल जाती है या फिर injection form में आपको देखने को मिलती है और ये एक anti-cogulant medicine है यानि कि blood को पतला करती है फिर blood को जमने से रोकती है तो जब भी किसी को heart attack आ जाता है तो उस समय इसका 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 इस्तमाल करता है या फिर as a blood thinner यानि कि blood को पतला करने के लिए इस medicine का इसका इस्तमाल किया जाता है अगले medicine है sitalopram तो यह SSRI class की drug है या medicine है इसका इस्तमाल depression यानि कि जब भी किसी को चिंता होती है तो उस समय इसका इस्तमाल करते है और ये भी prescribed drug है यानि कि जब आपको डॉक्टर लिखे देते हैं तब भी आप इसे purchase कर सकते हैं और इसका popular brand name है Cytopalm 20 अगली medicine है iso-miprazole ये एक PPI यानि कि proton pump inhibitor है इसका इस्तमाल reduces gastric acid यानि कि ये medicine पेट में acid को कम करती है साथी साथ peptic ulcer यानि कि जब भी पेट में च्छाले हो जाते हैं उस समय इसका इसका इस्तमाल करते हैं और इसका popular brand name है iso-g तो iso-g नाम से आसानी से ये medical पर मिल जाती है अगली medicine है lysonopril तो lysonopril एक ACE inhibitor medicine है इसका इस्तमाल hypertension यानि कि जब भी किसी का blood pressure बढ़ जाता है तो उस समय इसका इसका इस्तमाल करते है और इसका popular brand name है lipril 5 अगली medicine है ibuprofen तो इसके बार में हर कोई जानता है और ये असानी से हर जगा मिल जाती है ये NSAID यानि कि non-isteroidal anti-inflammatory drug है इसका इस्तमाल pain और inflammation या कि जब भी किसी को दर्द होता है तो उसे मैं इसका इस्तमाल करते है जैसे कि headache, body pain और इसका popular brand name है broofen, 200 और नेक्स medicine है Losardin तो Losardin में इसकी एक बहुती popular medicine है इसकी class है angiotensynosin second receptor blocker इसका इसका इस्तमाल भी hypertension में करते है उस समय इसका इस्तमाल किया जाता है और इसका popular brand name है Cosart 50 तो यहाँ पर है Ondans coisas तो यह एक anti-ametic, यानि कि जब भी किसी को nausea होती है या vomiting होती है यानि कि उटी आती है उसका G मिशलाता है उस समय इसका इसका इस्तमाल करता है और इसका popular brand name है Amset तो MSAT आपको असानी से हर जगा देखने को मिल जाती है अगले मैडिसीन है अटर्वास टैटिंग तो एक स्टैटिंग क्लास की मैडिसीन है यह HMG, COA, Reductase Inhibitor है इसका इस्तमाल Hyperlipidemia यानि कि जब भी किसी अक्लोस्टॉल बढ़ जाता है तो उस समय इसका इस्तमाल करते है और इसका popular brand name है Loratin अगले मैडिसीन है आपर Renatidine तो यह एक Anti-Urcer मैडिसीन है इसका इस्तमाल कप करते है यह हमारे पेट में गैस को कम करती है या फिर एसलिटिक को कम करती है और यह Rentec नाम से असानी से मिल जाती है इसके बाद यहाँ पर है सुमा ट्रिप्टन तो सुमा ट्रिप्टन एक Anti-Migraine Medicine है इसका इस्तमाल माइग्रेन या फिर हमारे जब सिर में तेज दर्द होता है उस समय करते है और यह सुमीनेट नाम से असानी से मिल जाती है और लास्ट मेडिसीन यहाँ पर है टेरा जोसिन जो की एक एलफा ब्लोकर है इसका इस्तमाल भी हाइपर टेंशन यानि कि जब ब्लेट पिशर बढ़ जाता है उस समय करते है और या फिर BPS यानि कि बिनायन प्रोस्टेट हाइपर टॉपी यानि कि जब किसी की प्रोस्टेट ग्लेंड बढ़ जाती है तो उस समय इसका इस्तमाल किया जाता है थैंक यूवरी मुच